अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप कुवैत में एंट्री करना चाहते हैं तो मैं इस टॉपिक पे ज़रा भी बात नहीं करूंगा, क्योंकि ऑलरेडी आप सभी लोगों को पता है कि पुराने रूल्स के हिसाब से कुवैत देश में कैसे एंट्री हो रही है और कैसे आपको एंट्री करना है और आप किन कारणों से एंट्री नहीं कर पा रहे हैं। बहरहाल वो कारण क्या है, वो रीज़न क्या है, वो आप ही जानिए। लेकिन आज की अपडेट के आधार पर मैं आपको बताऊँगा कि अगर आप किसी भी वजह से कुवैत देश में एंट्री अभी तक नहीं कर पाए हैं और आपकी जॉब सिक्योर है और अगर आप कुवैत देश में एंट्री करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल है। बगैर वीडियो को स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर कुछ भी आप स्किप करते हैं तो समझ नहीं पाएंगे वीडियो में क्या एक्चुअली में हो क्या रहा है। तो आप लोग वीडियो को बगैर स्किप किए ज़रूर देखिएगा। और इसके अलावा अगर आप कुवैत देश में एंट्री को लेकर के एक्साइटेड हैं और आना चाहते हैं तो इसके लिए Indian Embassy कुवैत ने एक फॉर्म जारी किया है। उस फॉर्म को आप लोगों को भरना पड़ेगा। भरने का क्या प्रोसीजर है, कैसे आप फॉर्म को सबमिट करेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में आप लोगों को मिलेगी। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगेगी तो भाई तभी लाइक करना, बड़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। चलिए हम आपको ले चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन के तरफ और ले चलते हैं वेबसाइट के तरफ, और वेबसाइट पे आपको फॉर्म कैसे सबमिट करना है और सारी प्रक्रिया आपको वहीं पे चल करके मैं बताने वाला हूँ। आपको ये फॉर्म स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है, इसमें लिखा हुआ है registration stranded Indian nationals wishing to return to Kuwait, यानी कि अगर आप कुवैत देश में रिटर्न होना चाहते हैं तो इस फॉर्म को रजिस्टर्ड कर सकते हैं, फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस फॉर्म को सबमिट आप कैसे करेंगे इसको तो मैं बताऊंगा, लेकिन इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सिर्फ एक बार क्लिक करेंगे और ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। और ये फॉर्म भरना बिल्कुल ही फ्री है, तो आप ज़रूर भर दें। और आगे क्या होगा ये तो मुझे भी नहीं मालूम और ना ही आपको मालूम है क्या प्रोसीजर रहेगा, लेकिन बस यही है कि अपना आप काम कर दीजिए। और कैसे काम करना है और कैसे फॉर्म को सबमिट करना है, चलिए हम इसको बहुत ही बारीकी से जान लेते हैं। जैसे ही लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आप पढ़ भी सकते हैं, आप समझ सकते हैं क्या है। और इस फॉर्म को भरने के लिए इसमें जो रेड कलर का लिखा हुआ है रिक्वायर्ड, यानी कि जहां पर आपको स्टार रेड कलर का दिखे वो ऑप्शन भरना बहुत ही ज़रूरी है। बगैर उसको भरे आप फॉर्म को सबमिट नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले आपके जो पासपोर्ट पे नाम है उस नाम को स्पेलिंग सहित सही सही आप भर लीजिए। इसके बाद आपको करंट एड्रेस इन इंडिया, आगे स्टार लगा हुआ है रेड कलर का, ज़रूरी है भरना, आप समझ सकते हैं। यहाँ पर आपका जो इंडिया में एड्रेस है वो आप फिल कर सकते हैं।
इसके अलावा आपका जो स्टेट है, जैसे आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा, गुजरात, हरियाणा, कहीं के भी इंडिया में कहीं भी किसी भी राज्य के रहने वाले हैं तो अपने स्टेट के आगे ऑप्शन को चूज़ करें और फिर और ऑप्शन को आप छोड़ सकते हैं। और इसी तरीके से नीचे जाएंगे तो नीचे भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे जिनको भरना बहुत ज़रूरी है। और कुछ बातें हैं, मैं वीडियो को और फॉर्म भरने के बाद आपको कुछ नॉलेजेबल जानकारी देने वाला हूं। तो आप जो है यहाँ पर अपना टेलीफोन एड्रेस वगैरह, ईमेल एड्रेस वगैरह आप भर लीजिए। ईमेल एड्रेस वही आप भरिएगा जो आपके मोबाइल पर रन कर रहा है। आप जीमेल में जा कर के अपने ईमेल को नोट कर सकते हैं। और पासपोर्ट नंबर आप डाल दीजिए जो भी आपका है। और पासपोर्ट आपका एक्सपायरी डेट क्या है, नीचे ऑप्शन है उसको चूज़ कर करके और आप अपना यहाँ पे देख लीजिए किस डेट को एक्सपायर हो रहा है, सेट कर दीजिए इसको। फिर आप नियरेस्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका जो है वहाँ पर आप नाम लिख देंगे। और इसमें पूछा do you have valid visa residence permit for Kuwait, क्या आपके पास कोई वीज़ा या रेजिडेंस परमिट कुवैत का है? है तो कर दीजिए, नहीं है तो नो कर सकते हैं। यस करना पड़ेगा आपको, क्योंकि आगे मैं बताऊंगा क्यों करना पड़ेगा। फिर आपको यहाँ पे उसका वीज़ा नंबर देना पड़ेगा। और अगर आप कुवैत के, कुवैत का सिविल आईडी है अगर आपके पास, तो सिविल आईडी नंबर आपको यहाँ पे देना पड़ेगा और ऊपर वीज़ा नंबर भी देना पड़ सकता है। फिर इसको आप इस तरीके से सेट कर देंगे। डेट ऑफ एक्सपायरी वीज़ा की कब है, आप उसको डेट डाल सकते हैं, एक्सपायरी डेट डाल सकते हैं। और फिर आपका कुवैत में जो एड्रेस है वो एड्रेस आप फिल कर दीजिए। और नीचे लिखा हुआ है भाई contact details in Kuwait, telephone number, आप टेलीफोन नंबर कोई एक दे सकते हैं अपना। टाइप ऑफ वीज़ा, आपका किस टाइप का वीज़ा है, खादिम का है, शियोन का है, आप लिख सकते हैं। प्रोफेशन क्या है आपका, प्रोफेशन आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं अपना, जो भी आप कुवैत में काम करते थे। इसके अलावा आपका नेम ऑफ कंपनी स्पॉन्सर, आपकी कंपनी का क्या नाम था। अगर आप कंपनी में नहीं थे तो स्पॉन्सर का मतलब कफ़ील हो गया, कफ़ील का नाम वगैरह लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे एड्रेस, कुवैत में जो एड्रेस है वो एड्रेस को फिल कर सकते हैं। उसके बाद फिर अपनी कंपनी या स्पॉन्सर या मैनेजर या बॉस का किसी का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आता है email ID of the company. देखिए कंपनी का ईमेल आईडी तो आपको मिल सकता है, यहाँ पर जिसने भी फॉर्म बनाया है इस फॉर्म को गलत बनाया है हमारे हिसाब से, क्योंकि देखिए ईमेल आईडी आपको कंपनी का मिल सकता है लेकिन किसी भी कुवैती का नहीं मिल सकता आपको, कोई भी कुवैत में काम कर रहा है। और नीचे आप जो है ईमेल आईडी डालने के बाद अपना रिमार्क्स, कोई पहचान आप लिख सकते हैं और फिर आप सबमिट पे बटन दबाएंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। लेकिन इसमें फॉल्ट ये है कि ईमेल आईडी कंपनी का तो आपको किसी भी ब्रोशर बुक में, कोई भी लिफलेट में आपको मिल सकता है, लेकिन किसी कफ़ील का ईमेल आईडी कैसे मिलेगा, ये ऑप्शन यहाँ पर रेड कलर का निशान है, रिक्वायर्ड है, ज़रूरी है। लेकिन इसके लिए आप जो है अपने कफ़ील से बात कर सकते हैं और ईमेल एड्रेस डाल सकते हैं। सपोज that आपका कफ़ील से कॉन्टेक्ट नहीं हो पाता है और आपको ईमेल नहीं मिल पाता है या आपको ईमेल वो देता ही नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में आपके पास कोई और चॉइस ही नहीं बचती, क्योंकि बगैर इसको फिल किए आपका फॉर्म सबमिट ही नहीं होगा, क्योंकि रेड कलर का है, उसमें रिक्वायर्ड है, मतलब कि ज़रूरी है। तो कोई भी ईमेल आप डालिए, ईमेल सही होना चाहिए, कोई भी ईमेल डालिए भाई, क्या करिएगा, आपकी मजबूरी है। इसके अलावा इस फॉर्म को आप बाकायदा देख लीजिए, इसमें दो तीन ऑप्शन ऐसे हैं जिनमें आप अटक सकते हैं, उसको अभी हमें क्लियर करना है, नहीं तो फिर बाद में आप कमेंट करोगे, फिर सबका अलग-अलग जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो मैं इस वीडियो में ही वो बात कर देना चाहता हूं और वो कौन सा ऑप्शन है जहां पे आपको प्रॉब्लम क्रिएट होगी और बगैर उसको फिल किए आपका फॉर्म आगे बढ़ेगा नहीं। इसके अलावा ये फॉर्म वही लोग भरे जो कुवैत देश में आना चाहते हैं, जिनके पास अकामा, सिविल आईडी, जॉब वगैरह है और किसी भी वजह से कुवैत देश में एंट्री नहीं कर पाए, उन्हीं लोग ये फॉर्म को भरेंगे। अब चलिए हम जान लेते हैं कौन सी प्रॉब्लम्स क्रिएट होने वाली है और कहाँ पे आपको फॉर्म भरते वक्त प्रॉब्लम्स क्या आएगी और कैसे क्या सिस्टम होगा। चलिए हम इसको जानते हैं और समझते हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम्स की मैं बात करूँ तो इस पर लिखा हुआ है, ये आपके फॉर्म का ही एक हिस्सा है, एक पार्ट है, इसमें लिखा हुआ है do you have a valid visa, क्या आपके पास वैलिड वीज़ा है, या रेजिडेंसी परमिट फॉर कुवैत, आपका अगर ये वैलिड है यानी कि अभी भी एक्सपायर नहीं हुआ है, एक्सपायरी कैटेगरी में नहीं है, अगर वैलिड है तो यस करेंगे। और अगर आप कुवैत में एंट्री करना चाहते हैं तो कुवैत रूल्स के हिसाब से आपके पास वैलिड अकामा होना चाहिए, एक्सपायर नहीं होना चाहिए। इसको आप बहुत ही ध्यान से सुनिए, आपका अकामा एक्सपायर नहीं होना चाहिए। आप दुबई वगैरह होकर के लोग बहुत से आ रहे हैं और इस फॉर्म को सबमिट करने के बाद क्या आप लोगों के लिए कोई सिस्टम ऐसा आएगा, क्या एम्बेसी आप लोगों के लिए कुछ करेगी, ये आगे की अपडेट आने के बाद ही मैं आपको अपडेट कर पाऊंगा। लेकिन अभी आपका जो काम है वो फॉर्म को सबमिट करना है। तो अगर आपका अकामा जो है वैलिड है, एक्सपायर नहीं हुआ है तो येस पे करेंगे। अगर एक्सपायर हो गया है तब भी आप नो पे करके और सारी इंफॉर्मेशन और प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ क्रिएट होगी आगे हम इसको और भी डिटेल में बतलाएंगे, तो उसको भी समझ लीजिए। लेकिन ये वाले ऑप्शन पे अगर अकामा वैलिड है तो यस, नहीं है तो नो पे आप ज़रूर क्लिक करें।
इसके बाद दूसरा ऑप्शन ठीक उसी के नीचे आएगा, उस पर लिखा है if yes to the previous question please provide your visa. यहाँ पे प्रोवाइड वीज़ा नंबर आपको लिखना रहेगा। अब आप कुवैत में पुराने हैं, आपके पास अकामा है, वैलिड है या एक्सपायर है, तो ऐसी कंडीशन में वीज़ा नंबर कहाँ तलाशेंगे, तो आप अपना सिविल आईडी नंबर यहाँ पर सबमिट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे। इसके नीचे एक ऑप्शन है सिविल आईडी नंबर, तो सिविल आईडी नंबर की जगह पे सिविल आईडी नंबर आप डाल देंगे। तो ये दोनों ऑप्शन आप इसी तरीके से सबमिट करेंगे। और फ़िलहाल ये फॉर्म किस टाइप का किसने बनाया है कुछ हमारे भी समझ में नहीं आया, क्योंकि इसमें बहुत ही टिपिकल इंफॉर्मेशन मांग ली गई है जो एक नॉर्मल आदमी इसको सबमिट नहीं कर सकता है। आगे की प्रॉब्लम क्या है उसको भी हम समझ लेते हैं। अब इस फॉर्म की प्रॉब्लम्स नंबर तीन है कि email ID of the company representative sponsor. अब आपका स्पॉन्सर यानी कि कफ़ील हो गया आपका, आपके बॉस हो गए, और कंपनी जो है उसका तो ईमेल आपको मिल सकता है, आप डाल सकते हैं, कुवैती से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ईमेल डाल सकते हैं। लेकिन सपोज that सभी लोग ऐसा नहीं कर सकते कि सभी लोगों को नहीं पता है अपने कुवैती का क्या ईमेल एड्रेस है या कंपनी का क्या ईमेल एड्रेस है। तो ऐसी सिचुएशन में ये फॉर्म को अगर नहीं फिल करते, यानी कि ये ऑप्शन नहीं सबमिट करती, तो फॉर्म ही सबमिट नहीं होगा। ये पता नहीं किसने फॉर्म को कैसे बनाया है कि उसने किसी की मजबूरी को नहीं समझा कि उसकी क्या रिक्वायरमेंट है और किस तरीके से वो इस फॉर्म को सबमिट कर सकता है। इसको इतना टफ बनाने की ज़रूरत ही नहीं थी। फ़िलहाल मैंने जहाँ तक हो सका बहुत अच्छी तरीके से आपको ये फॉर्म कैसे सबमिट होगा बता दिया है। किसी भी तरीके की अगर कोई भी प्रॉब्लम्स आती है तो कमेंट बॉक्स में जाकर के आप कमेंट ज़रूर करिए, मैं कोशिश पूरी करूंगा आपके कमेंट का जवाब देना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे, चैनल को भाई ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। वीडियो बनाने में बड़ी मेहनत लगती है और इस वीडियो को बनाने के लिए बड़ी माथापच्ची मुझे करना पड़ी समझने के लिए और फिर आपको समझाने के लिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मिलते हैं भाई। ओके।